बात जब 22 गजगी हो और विकेट के पीछे तेज दर्रार महेंदर से धोनी हो तो दुनिया भर के बल्ले बाजों को एक बात अपने दिलो दिमाग में बैठा लेनी चाहिए कि धोनी की चीते सी फुर्ती और जेम्स बॉन्ट से तेज दिमाग पर कभी संदेह नहीं करते जरासी चूक उन्हा पवेलियन का रास्ता दिखा सकती है विकेट के पीछे मुस्तायद MSD जितने चुस्त दुरुस्त रहते हैं उन्हें अगर क्रिकेट का राजनी कान्त कहें तो गलत नहीं होगा दुनिया भर को अपना फैन बनाने वाले महिंदर सी धोनी की चर्चा साथ समुंदर पार दक्षिन अफरिका में भी इन दिनों हो रही है दरसल 6 मार्च को धोनी जहां अस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरा वंडे खेलने के लिए अपने घर राची में इन दिनों मौजूद थे तो वहीं दूसरी तरफ सेंचूरियन क्रिकेट ग्राउंड में दक्षिन अफरिका और स्री लंका के वीच खेले गए मैच के दोरान कमॉन MSD कमॉन MSD गूज रहा था दरसल दोनों टीमों के बीच खेले जा रहे दूसरे वंडे के 32 ओवर में एक दिल्चस्त नजारा देखने को मिला श्री लंका के 136 रन पर 9 विकेट गिर चुके थे और दक्षिन अफरिका को जीत के लिए एक विकेट चाहिए थे गेंडबाजी कर रहे इमरान तहिर ने जैसे ही तीसरी गेंडफे की वो श्रीलंकाई बल्लेबाज को च्छकाते हुए विकेट कीपर डेविड मिलर के दस्ताने में समा गई और उन्होंने बिजली की तेजी से बल्लेबाज की गिल्लियां भिखिर दी डेविड मिलर की ये फूर्ती देखकर कप्तान फाफ डुप्लेसिस को महिंदरसी धोनी की राफसार की याद आ गई और स्लिप में खड़े डुप्लेसिस ने मिलर को चीयर करते हुए कहा come awn, MST डुप्लेसिस ने ये तारिफ महिंदरसी धोनी की यूही नहीं की थी दरसल डुपलेसिस IPL में धोनी की टीम चेन नई सुपर किंग्स के साथ काफी समय बिताया है और वो जानते हैं कि एक कप्तान के साथ साथ विकेट के पीछे धोनी कितने तेज हैं धोनी की इसी तेजी ने ICC को भी अपना फैन बना लिया था उसे ट्वीट कर दुनिया भर के बल्लेबाजों को सलाह देनी पड़ गई थी कि जब विकेट के पीछे धोनी खड़े हो तो विकेट न छोड़े ICC को ये बात यूही नहीं कहनी पड़ी रिकर्ड बुक में बतोर विकेट कीपर धोनी का रिकर्ड बता रहा है कि वह क्यों दुनिया के टॉप विकेट कीपर है 340 वंडे मैचों में धोनी ने विकेट के पीछे 434 शिकार किये हैं जिसमें 120 स्टंपिंग और 314 कैट शामिल है